हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम monthlyreading कर रहे हैं, ठीक है। दिसंबर माह के लिए monthlyreading चालू है, ठीक है। और उसी में मैंने आज ज़ोडिएक साइन लिया है VIRGO। VIRGO यानी Kanya Rashi। Kanya Rashi वालों के लिए क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं लव लाइफ में, यानी कि पर्सनल लाइफ, और क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं प्रोफेशनल लाइफ को लेकर, ठीक है। तो ये सब हम देखने वाले हैं, लेकिन जितना जनरल रीडिंग है तो जितना आपसे मैच करे उतना ही लीजिएगा, ठीक है। अम, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी है, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ही चेक करना है, वहाँ एक व्हाट्सअप नंबर है, मुझे मैसेज कीजिए, सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, ठीक है, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह से विदेश में भी अगर आप हैं, कहीं और हैं, इंडिया से बाहर हैं, तो भी बहुत अफोर्डेबल चार्जेस हैं, एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग वर्गोज़, ठीक है। चलिए देख लेते हैं Kanya Rashi पर्सनल लाइफ दिसंबर माह। आपकी डेक शफल कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपके दिलो दिमाग की बात करूँगी पहले, ठीक है। आपके दिलो दिमाग में क्या चल रहा है वर्गोस? Kanya Rashi पर्सनल लाइफ, Kanya Rashi पर्सनल लाइफ दिसंबर माह क्या चल रहा है वर्गोस के माइंड में अपनी लव लाइफ को लेकर? चलिए चेक कर लेते हैं। We have four of swords and lovers. Definitely आपके पास चॉइसेस होनी चाहिए। यस, आप किसी एक को चूज़ करना चाहते हैं और किसी एक के लिए स्टक लग रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपने अपने आप को कंट्रोल किया हुआ है या कोई हीलिंग प्रोसेस आपका चल रहा है, ठीक है। यानी कि कुछ चीज़ ऐसी है जो जिसको आप छोड़ के उस एनर्जी से बाहर आने वाले हैं, ठीक है। यानी कि या तो आप में थोड़ा सा लेस कांटेक्ट है या फिर आप थोड़ा सा बातचीत में थोड़ा सा दोनों में मनमुटाव सा लग रहा है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है वो धीरे धीरे हील हो रही है और यस, आपका जो प्यार है वो आपके पास कंटिन्यू हो, यही चाहते हैं आप, ठीक है। चलिए और देखिए वर्गोज़ की लव लाइफ, दिमाग में क्या चल रहा है। Nine of wands, wheel of fortune. कहीं ना कहीं आपने भाग्य के भरोसे छोड़ दिए सब चीज़ें, ठीक है। अपने आप को गार्ड करके चलना, यानी कि आप किसी ना किसी बात को लेकर थोड़ा सा इग्नोरेंस चल रही है आपके दिमाग में, ठीक है। और कहीं ना कहीं भरोसा भी दिलाना चाहते हैं, मतलब कभी एनर्जीज आपकी कहती है कि नहीं कंटिन्यू करना है, कभी कहते हैं कि चलो छोड़ो, जो हो रहा है होने दो, आ, देखी जाएगी। व्हील ऑफ फॉर्चून यानी कि भाग्य आपके पक्ष का है, जो भी आप सोच रहे हैं उसमें पॉजिटिविटी अपने आप आएगी, ठीक है। चलिए और देखते हैं एक बार और। Love life Virgos December, strength, hmm, देखिए, मुझे लग रहा है कि आपका कहीं ना कहीं हार्ट ब्रेक हुआ है और कहीं ना कहीं कोई सच बात आपके सामने आई है, ठीक है। कुछ रियलाइजेशंस हो रहे हैं जिसके कारण आप जो आप जो दिखा रहे थे और जो मन में था उसको बता नहीं रहे थे, लेकिन कुछ और ही दिखा रहे थे। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अंदर से कुछ और, बाहर से कुछ और, ऐसी वाली सिचुएशन थी आपकी। लेकिन आप आप कुछ किसी न किसी हार्ट ब्रेक से या कोई मतलब जैसे कहते हैं ना, कोई दिल टूटने वाली बात आपको दिखाई देती है, जिसके कारण आप थोड़ा सा अपने आप को सच बोलने वाले हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। कुछ सच्ची बात जो आप अभी तक इग्नोर कर रहे थे वो आपके सामने आने वाली है, ऐसा मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। चलिए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अगर आप एनर्जीज़ मिलती हैं तो, ठीक है। चलिए देखते हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनकी एनर्जी दिसंबर में आपके लिए क्या होगी। ऑल राइट, तो सबसे पहले मैं एनर्जी ऑरेकल, यस, वर्गोस के पार्टनर की एनर्जी बताइए, जिसके लिए वर्गो पूछ रहे हैं उनकी एनर्जी बताइए। वर्गोस के पार्टनर की एनर्जी बताइए बस। दिसंबर माह लव लाइफ, पर्सनल लाइफ, दिसंबर माह वर्गोस के पार्टनर, कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं उनकी एनर्जी क्या है। Garden in the gate, goddess of the moon and caring connection. और यहाँ पे देखिए द थिंकिंग वुमेन, ये जो इंसान है वाकई में कोई फीमेल आपके दोनों के बीच में लग रहा है, ठीक है। मुझे लगता है कि आपके और इनके कनेक्शन में ये वाकई में आपकी केयर करना चाहते हैं। आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस इनके दिमाग में है वर्गोस, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, बहुत ऐसा इंसान जो कि वाकई में लिटरेट है और डेफिनेटली बहुत कुछ मतलब जानता है, समझता है, लेकिन फिर भी कुछ डिक्लेयर नहीं करता, ऐसे आपके लिए सोच है आपके पार्टनर की, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है कि दिसंबर माह में ओवरऑल दोबारा स्टार्ट करने की सोच है, न्यू लव की एनर्जी मुझे आ रही है आपके लिए, मैंने एनर्जीज देखी है, ठीक है। तो वर्गोस आपके पार्टनर की तरफ से एक न्यू स्टार्ट मैं देख पा रही हूँ, आपको एक नए लव के रूप में ये वापस से आपको इनिशिएट करेंगे, कुछ ना कुछ है। इनको ये बहुत बेहतर तरीके से पता है जो भी इनकी परिस्थिति है, जो भी सिचुएशन है आप लोगों की, उनमें ये अगर आपके साथ जाते हैं तो बहुत खुशियाँ जुड़ी हुई है। यस, ये कोई गेट खोलना नहीं चाहते, अदरवाइज़ आपके साथ इनकी बहुत सारी जुड़ी हुई है, यानी कि कोई अपने सीमित दायरे में रह के आपसे कनेक्शन बनाना चाहता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे सीक्रेट हैं जो आपको पता नहीं है, इनकी पर्सनल लाइफ से जुड़े हुए, बल्कि इनके career से जुड़े हुए जो बहुत सारे सीक्रेट हैं जो कि आपको पता नहीं है, ठीक है। तो ये कोई ना कोई मदर इश्यूज़ भी हो सकते हैं, कोई फीमेल है जिसके कारण ये डरते हैं, ठीक है। कदम उठाने से, गेट से बाहर, जैसे ये वाला कार्ड है, जैसे आ, किसी के गले में वो चाबी है जिससे गेट खुलेगा और गेट के बाहर बहुत बहुत खुशहाली, बहुत बहुत आ, कहते हैं ना खुशियाँ हैं, लेकिन उस खुशी को लेने के लिए इंसान रेडी नहीं है, ठीक है। क्योंकि इनको पता है कि इनके साथ कोई ना कोई फीमेल जुड़ी हुई है जिसके कारण ये अपने आप को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि कोई डर है, कुछ सीक्रेट है जो कि आपको बताने से या रिवील करने से डरते हैं, लेकिन इनके मन में क्या है, अभी भी आपके लिए बहुत ज़्यादा केयर है, बहुत ज़्यादा सम्मान है, बहुत ज़्यादा कहें तो प्यार है। यहाँ पे बहुत भर भर के आपको केयर और आपको बहुत कुछ देने की तमन्ना आपके पार्टनर की है, ठीक है।
Number thirty, number fifty two, fourteen, forty seven आपके पार्टनर का या आपकी एज हो सकती है या फिर कोई ना कोई नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए और देखते हैं इनकी एनर्जी क्या होगी दिसंबर माह लव लाइफ। वर्गोस के पार्टनर, यूनिवर्स गाइड कीजिए, वर्गोस के पार्टनर के बारे में बताइए यूनिवर्स। इस रिलेशनशिप को वर्गोस के पार्टनर कैसे देख रहे हैं दिसंबर माह में? व्हील ऑफ फॉर्चून, हम्म, आपने भी ऐसे ही देखा है। <laughs> चलिए देखते हैं आप, आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं वर्गोस आपके पार्टनर की। एट ऑफ सॉर्ड्स, चाहते क्या हैं, एक्शन क्या लेंगे, मतलब एक्शन क्या लेंगे दिसंबर में वर्गोस के पार्टनर। किंग ऑफ कप्स, चाहते क्या हैं आपसे, वर्गोस से चाहते क्या हैं इनके पार्टनर। बहुत सारे कार्ड आ गए, ये नहीं ले सकती मैं। अगेन चाहते क्या हैं, डेथ। हम्म, यहाँ पे देखिए आपकी पार्टनरशिप इनको बहुत बहुत अच्छी लगती है, लुभाती है। यहाँ पे कैजुअल कनेक्शन आपका दिख रहा है, ठीक है, कोई कमिटमेंट वाली बात मुझे यहाँ पे नहीं दिख रही है, लेकिन भाग्य से आपका मिलना हुआ है ये मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। भाग्य ने आपको कहीं ना कहीं जोड़ रखा है, भाग्य ने ही आपने आपके रिलेशनशिप में एक जैसे कहते हैं ना कि प्रोग्रेस दी है, ठीक है। मुझे यहाँ पे लग रहा है थ्री ऑफ कप्स का कार्ड, डेफिनेटली इनकी मेन एनर्जी आपसे दोस्ती रखना, आपसे कैजुअल कनेक्शन रखना, लेकिन ये परमानेंटली नहीं है, ये परमानेंट कमिटमेंट आपको नहीं दे सकते। जैसे कि मैंने बताया, ये खुद अपने आप को कंट्रोल करते हैं इस बात के लिए, क्योंकि यहाँ पे कोई ना कोई बंधन इनको लगता है, ठीक है। सबके लिए डिफर करेगी, जनरल रीडिंग है, ठीक है। यहाँ पे कोई फीमेल का डर हो सकता है, मदर इशू हो सकते हैं, या फिर कोई भी फीमेल थर्ड पर्सन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो कोई भी हो सकता है थर्ड पर्सन, यहाँ पे career भी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स ये आपके साथ कैजुअल कनेक्शन से कहीं ज़्यादा अपना कनेक्शन बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन उस लेवल का नहीं जहाँ तक कि आ, कोई कमिटमेंट आपको मिलेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए वाकई में भाग्य नहीं, इस रिलेशनशिप को कैसे देख रहे हैं कि भाग्य के भरोसे छोड़ा इन्होंने, ठीक है। यानी कि अभी तक चीज़ें अपने आप हुई है तो आगे भी अपने आप होगी, ठीक है। इन्होंने बहुत सी चीज़ों को भाग्य के भरोसे छोड़ दिया। यहाँ पे देखिए इनकी फीलिंग्स में स्टकनेस है, थर्ड पार्टी सिचुएशन है, डेफिनेटली बहुत सारे लोगों के बीच थर्ड पार्टी सिचुएशन है और थर्ड पर्सन के कारण ही इंसान जो है अटका हुआ है, कहीं ना कहीं अपने आप को कंट्रोल करते हैं कि मैंने कुछ गड़बड़ कर दी तो सब कुछ तहस नहस हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक्शन क्या होंगे, ये अपने दिल में आपका प्यार छुपाए बैठे रहेंगे, बोलेंगे नहीं, कुछ दर्शाएंगे नहीं, जो आप चाहते हैं वो आपको नहीं दिखेगा इनकी तरफ से, ठीक है। दिसंबर में चुपचाप ही अपनी बातों को सहन करते रहेंगे या फिर अपने दिल में छुपी बातों को छुपा छुपा के रखेंगे। यहाँ पे देखिए चाहते क्या हैं आपसे, आपसे चाहते हैं कि आप ट्रांसफॉर्मेशन हुए, ये अलग बात है। <laughs> बहुत अजीब बात है कि आप किसी को छोड़ के इनके साथ शुरुआत करें और ये मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपके साथ है। मुझे लगता है कि आप में बहुत गहरी बातचीत हुई है और इस इंसान ने यही चाहा है कि अगर ये स्टक हैं तो मुझे लग रहा है कि आप भी स्टक हैं। और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है फोर पार्टी सिचुएशन हो सकती है। तो ये जो इंसान है ये आपसे चाहता है कि आप सब कुछ छोड़ के इनके पास आ जाएं। यस, ऐसा नहीं हो सकता है। और यहाँ पे देखिए डेथ का कार्ड मुझे बता रहा है किसी को छोड़कर ट्रांसफॉर्मेशन आए आप में तो फिर आप इनके पास आए, यानी कि आपसे ही सब कुछ करवाना चाहता है कोई, तो ये पॉसिबल नहीं है। ताली दो हाथ से बजती है, ठीक है। तो ये ऐसी एनर्जी है आपकी, ठीक है, आपके पार्टनर की, ठीक। ऑल राइट, तो मैं आपके बारे में देख लेती हूँ आपका क्या क्या सोच है आपकी, ठीक है। इनको ये लगता है कि आप किसी और के साथ हो, ऐसा मुझे फील हो रहा है, ठीक है। और आप किसी और की केयर करते हो जबकि आपकी परवाह बहुत करते हैं। यस, हो सकता है मे बी। बहुत से लोगों के लिए अलग अलग सिचुएशन होगी, जितना आपसे मैच करे उतना ही लीजिएगा। चलिए देखते हैं कि वर्गोस आपके माइंड में क्या है, क्या एनर्जी है आपकी। वर्गोस की एनर्जी बताइए इनके पार्टनर के लिए। चलिए देखते हैं। एक्शन, हम्म, पेशेंस, हैप्पी फैमिली, हम्म, और यहाँ पे वुमेन होल्डिंग अ हार्ट। मुझे लगता है वर्गोज आपने इस इंसान को दिल दिए बैठे हो, आप किसी और को पसंद नहीं करते हो, आपकी आंखें सिर्फ एक ही इंसान को देखती है और इसी के लिए दिल ले बैठे हो आप, ठीक है। लेकिन गलत नहीं है। नंबर सेवनटीन, सिक्सटीन, फोर और फोर्टी फोर आपकी एज हो सकती है या फिर कोई ना कोई नंबर सिग्निफिकेंट हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका आपका मन कर रहा है अंदर से कि यस आप कोई एक्शन लें, ठीक है, लेकिन आपने कुछ प्लानिंग या कुछ मतलब ऑर्डर में करना है, चीज़ें आपके पक्ष में नहीं है, आप एक्शन लेना चाहते हो लेकिन चीज़ें अभी राइट टाइम आपको नहीं लग रहा, ठीक है। यहाँ पे क्या है, आप डेफिनेटली इस इंसान के लिए पेशेंस रख रहे हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा मतलब कोई रास्ता जो सीधा है वो ब्लॉकेज लग रहे हो उसमें, इसलिए आप कोई और रास्ता देखना चाहते हो, इसलिए बहुत ही पेशेंटली आप इनका वेट कर रहे हो, इसीलिए आपने एक्शन अभी तक नहीं लिया, ठीक है। यहाँ पे मुझे फैमिली इश्यूज़ लग रहे हैं, आप ऑलरेडी मैरिड हो सकते हैं, ये भी मैरिड, जैसे फोर पार्टी सिचुएशन मैंने बताई, अदरवाइज़ बहुत सारे लोगों के लिए फैमिली इश्यूज़ हैं, ठीक है, जिसके कारण फैमिली में कोई फंक्शन है, शादी है, जिसके कारण आप अटके हुए हो, आप चाहकर भी कोई एक्शन इनके नहीं ले पाते हो। लेकिन कहीं ना कहीं मेन कार्ड मुझे ये बता रहा है, मेन एनर्जी ये बता रहा है कि आप जो है इस इंसान को बेहद चाहते हो। तो यस, क्या है और आपकी एनर्जी ये देख लेते हैं हम, ठीक है। वर्गोस इस रिलेशनशिप को कैसे देख रहे हैं अपने पार्टनर के लिए? दिसंबर माह में वर्गोस की एनर्जी बताइए, इस रिलेशनशिप को कैसे देख रहे हैं। चलिए चेक कर लेते हैं। Queen, queen of wands, feelings क्या हैं, वर्गो की फीलिंग्स क्या हैं, जजमेंट, और दो कार्ड मेरे पास हैं, थ्री ऑफ पेंटिकल्स एक साथ, और यहाँ पे एक्शन क्या लेंगे, यहाँ पे देखिए कार्ड अपने आप पलट के आए, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। आपसे चाहते क्या हैं, आपसे चाहते क्या हैं वर्गोस, आप चाहते क्या हैं आप अपने पार्टनर से?
किंग एम्परर का कार्ड है। यस, ये वर्गोस आप चाहते हैं कि चीज़ें आपके पार्टनर कंट्रोल करें, ठीक है। और यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपकी एनर्जी है किंग ऑफ वॉन्ड्स। यस, आप एक ऐसे इंसान हो जो कि कोई भी रिस्की काम कर सकते हो, हिम्मत और ताकत आप में है और कोई सच बात सुनना चाहते हो। एक्चुअली आपको, आपको भी रियलाइजेशन होने लगे हैं, कुछ कुछ फीलिंग्स आपकी ऐसी है कि ये पार्टनरशिप में आपके पार्टनर कितना कर सकते हैं आपके लिए, ठीक है। ये मैं देख पा रही हूँ, ठीक है, कितनी हिम्मत और ताकत रखते हैं मेरे लिए, ठीक है। इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे देख पा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड जो है आपके रिलेशनशिप को कैसे देख रहे हैं, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, यानी कि आप हारने वाले नहीं हैं इस रिलेशनशिप में, आप गिव अप कभी नहीं करेंगे। हिम्मत और ताकत आप में भर भर के हैं और आप अपने पार्टनर को जैसे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स और किंग ऑफ वॉन्ड्स, यानी कि आप एक परफेक्ट पार्टनर के रूप में देख रहे हैं, ठीक है। आपकी फीलिंग्स क्या कह रही है, फीलिंग्स ये कह रही है कि आपको रिकनसाइल होना है, ठीक है। दोबारा रियलाइजेशंस हो रहे हैं कि पार्टनरशिप आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको रिकन्सलेशन चाहिए, आपको दोबारा वही चीज़ें चाहिए जो पहले आप कभी करते थे, ठीक है। और आपका एक्शन क्या होगा, यस, विक्टोरियस होगा। आप चाहते हैं कि इस रिलेशनशिप में आपको जीत मिले, सब कुछ छोड़ के आप इस रिलेशनशिप पे फोकस होंगे। आपको पता है कि यस, इनके साथ जाना या इनके साथ कंटिन्यू करना आपके लिए इजी नहीं होगा, लेकिन फिर भी आप इसके लिए कोई ना कोई आ, अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाते हुए दिख रहे हैं, यानी कि जीत आपकी होगी ओवरऑल, मुझे ये लग रहा है, ठीक है। <laughs> हर्डल्स आएंगे, यस, प्रॉब्लम्स आए फेस करेंगे आप, लेकिन जीत आपकी होगी, ठीक है। ओवरऑल विक्टोरियस रहेंगे आप इस रिलेशनशिप में, अपने पार्टनर को कुछ भी कहने या कुछ सुनने के लिए। यस, तो आप चाहते क्या हैं, चाहते ये हैं अपने पार्टनर से आप कि यस, कि कोई एक्शन या कोई कंट्रोलिंग एनर्जी आपके पार्टनर खुद में लाएं, ठीक है। थोड़े रेस्पॉन्सिबल बनने, आप चाहते हैं कि आप जो जो आपने इनपुट्स डालें इस रिलेशनशिप में उसके उसकी बेहतरी के लिए वो भी कुछ इनपुट करें, ठीक है। इस तरह से मैं यहाँ पे आपकी रीडिंग देख पा रही हूँ। अगर आपसे मैच होती है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। ओवरऑल आपके पार्टनर का जो साइन हो सकता है, स्टार साइन, वो Sagittarius, Scorpio, yes, Aquarius, Aries, ये मुझे स्टार साइन लग रहे हैं आपके पार्टनर के, ठीक है। चलिए देखते हैं कि आपकी प्रोफेशनल लाइफ में और क्या है, ठीक है। ये हो गई लव लाइफ, ऑल राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं। हाय वर्गोज, आपकी जो एनर्जीज़ हैं वो क्या रहेगी अपनी प्रोफेशनल लाइफ के लिए, वो मैं चेक करने वाली हूँ दिसंबर के लिए, ठीक है। तो ओवरऑल आपकी एनर्जीज़ क्या रहेगी दिसंबर में, वो मैं चेक कर रही हूँ, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहिए, देखते हैं आपके लिए क्या एनर्जी है। यूनिवर्स गाइड कीजिए वर्गोज प्रोफेशनल लाइफ दिसंबर माह, वर्गोज प्रोफेशनल लाइफ दिसंबर माह। चलिए देख लेते हैं वर्गोज की क्या एनर्जी है। We have storm warning, the thinking woman, Goddess of the moon and caring connection again. और यहाँ पे देखिए women holding a heart. All right, तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें आप उस काम से जुड़े हुए हैं, यानी कि आप जो है बहुत ही अपने मन का कोई काम करते हैं, या फिर मुझे लग रहा है बहुत से लोगों के लिए घर से कोई काम करते हैं, ऑनलाइन आपका कोई वर्क है, या फिर जो भी काम करते हैं वो आपके मन से इंटरेस्ट का काम है। ये जो काम है आपके दिल से जुड़ा हुआ है और आप कहीं भी इसको छोड़ना नहीं चाहते, ठीक है। इसकी बहुत केयर भी करते हैं। मन में कुछ डर है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आ, मुझे ऐसा लग रहा है आपके काम को लेकर थोड़ा सा इनसिक्योर आप फील कर रहे हैं, ठीक है। कुछ तूफान आते हुए नज़र आ रहे हैं, कुछ डर आपके मन में बैठा हुआ है, लेकिन ये जो कार्ड है टेन नंबर का कार्ड है, इसका मतलब क्या होता है? यस, इस कार्ड का मतलब ये होता है कि जो डर जो आ, जो आप फेस कर रहे हो अभी इनस्टेबिलिटी या अनस्टेबिलिटी और डेफिनेटली कुछ डर जो आपको अपने प्रोफेशनल साइड से लग रहे हैं वो मुझे यहाँ पे ख़त्म होते हुए नज़र आ रहे हैं। मतलब ये क्या है कि कंप्लीशन का कार्ड होता है, कोई चीज़ ख़त्म होकर न्यू स्टार्ट आपकी लाइफ में आ रहा है। यस, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में कोई न्यू स्टार्ट देखने को मिल रहा है और कुछ चीज़ें आप या तो एंड अप कर रहे हैं या फिर डेफिनेटली मुझे ऐसा लग रहा है कोई डर था जिसको आप आ, मतलब कंप्लीट होने पे है, जो डर आपको सता रहे थे, इनसिक्योरिटीज़ अपनी जॉब के प्रति या फिर प्रोफेशनल लाइफ के प्रति थी, वो हटती हुई नज़र आ रही है। मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा इंटूटिव इंसान और किसी <clears throat> किसी फील्ड में आप स्किलफुली काम कर रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। कुछ नया सीख रहे हैं। बहुत से लोगों के लिए अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो जो पढ़ाई में जो इंटरेस्ट है वो आपका जाग रहा है, ठीक है। दिसंबर माह में आप बहुत इंटरेस्टिंग और इंटरेस्ट लेके अपने कम, हम अपने जो प्रोफेशनल लाइफ है उसमें इंटरेस्ट लेके काम करेंगे। मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ कि कुछ सीक्रेट है आपका, डेफिनेटली कुछ चीज़ें आप छुप के कर रहे हैं, काम है आपका, सबको बताना नहीं चाहते, ओपन अप नहीं करना चाहते, और ये बहुत ही सही बात है क्योंकि जो भी आप काम करते हैं उसमें जितना आप मतलब अपनी तक सीमित रखेंगे चीज़ों को वो आपके लेवल तक अच्छा रहेगा, ठीक है। डिस्क्लोज़ मत कीजिए, कम से कम आपको दुनिया को बताना है, ठीक है। ये चीज़ें मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। ओवरऑल कोई जैसे कोई डर है तो उसके आगे आपको थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि आ, मतलब आप एक इंट्यूटिव इंसान हैं और डेफिनेटली जो आपकी गट फीलिंग कहेगी उसको आप फॉलो करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप इस जो काम है आपका या जॉब है या कोई बिज़नेस है तो उसमें आप तन मन धन लगा के काम करेंगे और डेफिनेटली आपकी जो केयर है आपको एक सक्सेस की ओर ले जाएगी। चलिए और देखते हैं और क्या है। Number ten, forty seven, fifty two, fourteen और फोर्टी फोर या तो आपकी एज होगी, यानी कहीं ना कहीं कोई नंबर जुड़ा होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं और क्या है। प्रोफेशनल लाइफ के साइड से क्या है अपॉर्चुनिटीज़ ही, अपॉर्चुनिटीज़ क्या है वर्गोस के लिए? प्रोफेशनल लाइफ दिसंबर माह वर्गोस।
चलिए देखते हैं और क्या है आपके लिए। We have ace of pentacles जैसे कि मैंने मैंने कहा कंप्लीशन के बाद एक न्यू बिगनिंग तो सबसे पहला कार्ड ही हमारे पास ये है, जो कि पेंटिकल्स की एनर्जी यस आपका कोई काम या जो भी धंधा कर रहे हैं, उसमें स्टार्टिंग में ही आपको बैलेंस लगेगा, ठीक है? यहाँ पे जो कुछ स्टार्ट किया है या फिर रिसेंटली आपने कोई स्टार्ट किया है तो उसमें स्टेबिलिटी आने लगेगी दिसंबर माह के स्टार्टिंग में, ठीक है? चलिए देखते हैं और ace of wands again new beginning की वो बौछार है और डेफिनेटली यहाँ पे जो career साइड से बहुत ग्रेट अपॉर्चुनिटी आपके पास आने वाली है, कोई नया ऑफ़र आने वाला है। अगर आप बिज़नेस करते हैं तो मन चाहा ऑफ़र आपको मिल सकता है। यस, एक एक पैशनेट होके आप अपने इंटरेस्टिंग काम को करेंगे, जिसमें आपका इंटरेस्ट है वो करेंगे आप, ठीक है। चलिए और देखते हैं। डेथ, व्हील ऑफ फॉर्चून और बॉटम वाला card ace of swords, very good, बहुत बहुत अच्छे कार्ड हैं आपके, ठीक है। आपको एक क्लियरिटी मिल जाएगी, कुछ आपने छोड़ा है रिसेंटली, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ें या तो जॉब छोड़ा है या कोई बिजनेस करते थे तो उसमें कुछ एंड अप हुआ है आपका, ठीक है। जो ग्रोथ आपको चाहिए थी उसके लिए आप एक कुछ नयापन कर रहे हैं तो वो भी बहुत बेटर रहेगा, ठीक है। मुझे एक पैशनेट स्टार्ट आपका दिखाई दे रहा है अपने वर्क साइड से, ठीक है। और जो भी आप वर्क करते हैं उसमें भाग्य आपका साथ देगा। सबसे बड़ा जिस रीडिंग में व्हील ऑफ फॉर्चून आता है, इसका मतलब ये है कि आपका भाग्य आपके पक्ष में है, व्हील आपके फेवर में घूमेगा, यस, और आपकी तकदीर आपके वर्क को या काम को बहुत ग्रेट स्थान तक पहुंचाएगी। यहाँ देखिए न्यू बिगनिंग, यहाँ पैशनेट न्यू बिगनिंग, यहाँ पे एक रीबर्थ नज़र आ रहा है, ठीक है। यानी कि अगर आप पहले से कोई काम कर रहे थे उसमें आपको लग रहा था इनसिक्योरिटीज़ फील हो रही थी, तो वो, वो जो काम है हाईलाइट होगा, रीबर्थ होगा उसका, यानी कि, ठीक है। तो एक एस ऑफ सॉर्ट्स, एक नई शुरुआत अगेन मुझे यहाँ पे दिख रही है और बहुत क्लियरिटी के साथ जो धुंधलापन या इनसिक्योरिटीज़ थी उससे आप बाहर आएंगे और डेफिनेटली एक न्यू स्टार्ट आपके लिए बहुत बहुत सक्सेस की ओर जाएगा। और व्हील ऑफ फॉर्चून हमारे पास है, यस, आपका भाग्य जो है, आपकी तकदीर एक ऊंचे मुकाम तक आपको ले जाएगी। दिसंबर में आपके लिए बहुत ग्रेट अपॉर्चुनिटीज़ लेके आ रहा है, इसलिए जो भी ऑफर मिले उनमें उनमें बहुत ही क्लियरिटी और आ, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिएगा, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग। आपको कुछ भी पसंद आया या कुछ भी आप ऐसा करें तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। लाइक करना और subscribe करना मत भूलिए। मैं आपको नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइस। बाय।